हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम Sabyasachi कट ब्लाउज़ का पैटर्न निकालेंगे और आपको बहुत ही इजी बताऊंगा मैं। तो पिछला वीडियो हमने जो डाला था तो उसमें भी मैंने बताया था और इसमें मेरा थोड़ा अलग पैटर्न है, पफ स्लीव्स जैसा। तो मैं आपको उसमें बताऊंगा इसमें कि पफ स्लीव्स इसके साथ कैसे कटेगा। तो पहले हम अपना मेज़रमेंट देख लेंगे, तो क्या हमारा मेज़रमेंट है। तो पंद्रह इंच हमारे ब्लाउज़ की लेंथ है और चेस्ट हमारा पैंतीस इंच है, इससे एक साइज़ छोटा है हमारा। और हमारा कमर जो है वो उनतीस इंच है और आस्तीन का लेंथ हमारा बारह है, प्लस उसका मोरी बारह है और जो हमारा मसल है वो चौदह इंच है और हमारा शोल्डर चौदह है और हमारा पफ स्लीव्स रहेगा, यानी पफ आस्तीन रहेगा। तो ये हमारा मेज़रमेंट है, यानी हमारा चेस्ट जो है पैंतीस है और कमर हमारा उनतीस इंची है। हमारा पिछले साइज से एक इंच ये छोटा है। तो हमने ये पेपर ले लिया है एक, इस पे हम मार्क करेंगे। तो पहले आप ऊपर की तरफ से एक मार्क सीधा कर लें जैसा हमने किया है। उसके बाद हम आर्मोल का निशान लगाएंगे कि हमारा आर्मोल कितने इंची पे गिरेगा। तो हमारा पैंतीस का साइज़ है, तो पैंतीस के साइज़ में हम सात इंच पे आर्मोल गिरवा गिराएंगे। आप पैंतीस का साइज़ हो या छत्तीस का हो या सैंतीस या अड़तीस तक आप सात इंची पे गिराएं। उसके बाद अगर चालीस है तो आप साढ़े सात बयालीस तक, साढ़े सात चालीस तक, इकतालीस बयालीस तक, साढ़े सात पौने आठ तक गिरा सकते हैं। उसके बाद अगर ज़्यादा हो तो आठ इंची पे। उसके बाद हम कप्स का निशान लगाएंगे। जहाँ पे हमारा पैड लगता है तो साढ़े नौ इंची ही लगाना, इसमें भी आपको साढ़े नौ इंची पे आपको कप्स का निशान लगाना है। उसके बाद हम पंद्रह इंची हमारा लेंथ है ब्लाउज़ का, तो पंद्रह इंच पे निशान लगाएंगे। वही सेम निशान हम यहाँ भी एक लगा लेंगे, सात इंची साढ़े नौ इंची और पंद्रह इंची हमारा लेंथ है। तो उसके बाद हम इन सब उन निशान को सीधा कर लेंगे।
ये हमारा वीडियो थोड़ा लंबा रहेगा क्योंकि इसमें हमने आपको थोड़ा डिटेल दे के समझाना है। उसके बाद जो हमारा शोल्डर है वो चौदह है, तो जो हमारा नेक है वो काफ़ी डीप है, तो हम इसमें दो इंची शोल्डर कम काटेंगे, तो बारह इंची पे शोल्डर काटेंगे। आपका अगर नेक डीप है तो आप शोल्डर को कम काटें। दो इंची आपको अंदर लेना है क्योंकि हमारा जो गला कटने के बाद फैलता है, तो दो इंची हमारा कवर कर लेगा आर्मोल। अगर आप सेम काट देंगे तो आपके आर्मोल में फूल जाएगा। उसके बाद हम पैड का निशान लगाएंगे तो साढ़े तीन इंची का डाट देना है आपको। साढ़े तीन इंची हमारा सेंटर रहेगा। उसके बाद हम <clears throat> आर्मोल से भी डाट निकालेंगे, तो आप ऐसा सीधा पट्टी ले लें और इसको ऐसे करके लगा लें। कोई भी ब्लाउज़ हो आपको ये निकालना ही है डाट, उसके बाद डिज़ाइन दे आप इसमें। उसके बाद दो इंची का आपको नीचे डाट देना है और इतना इधर छोड़ देना है। उसके बाद ये स्केल पट्टी इधर बचा है, बिठा के आपको यहाँ से डेढ़ इंची का आर्मोल से डाट निकालना है ऐसे। फिर हम ये नीचे भी ये हमारा डाट सब, कोई भी डाट हमारा कटेगा नहीं, हमारा डाट दूसरी जगह से निकलेगा, तो हम आपको बताएंगे आगे कि हमारा डाट कहाँ से निकलेगा। उसके बाद हम चेस्ट का निशान लगाएंगे, तो पहले ये डाट से ये डाट से पहले नापेंगे हमारा कितना आ रहा है, उसके बाद वो वहाँ रख के फिर हम आगे लगाएंगे। तो हमारा चेस्ट पैंतीस है तो हम पौने नौ पे लगाएंगे। उसके बाद हम आधा इंची की इसमें लूजिंग देंगे, यानी टोटल हमारा दो इंची चार पार्ट में हो जाएगा, क्योंकि हमारा जो पैड लगता है तो वो दो इंची खींचता है। उसके बाद हम इसका हमारा उनतीस इंची है तो सवा सात पे हम ये इसका भी निशान लगा लेंगे, सवा सात। उसके बाद हम इसको सीधा कर लेंगे। उसके बाद हम यहाँ से भी एक डाट निकालेंगे। यहाँ से आपको एक इंची का डाट निकालना है और यहाँ से आप साढ़े तीन या चार इंची, तो हमने चार इंची रखा है, यहाँ तक आप इसको सीधा लगा लें। उसके बाद हम आर्मोल का गोलाई देंगे। तो पहले आपको इस पॉइंट से नापना है यहाँ तक कि हमारा ये लाइन जो है कहाँ तक आ रहा है, तो सवा छः हमारा यहाँ तक लाइन तक आ रहा है, वही सवा छः आपको यहाँ लगाना है। उसके बाद इसमें आप हल्का ऐसा लगा दीजिए ताकि ये पार्ट हमारा इधर आके मिलता है। उसके बाद हम इसको नापेंगे कितना है, तो हमारा छः इंची है।
उसके बाद हम इसमें डाट को ऐसा फोल्ड करके पहले आर्मोल का शेप देंगे। इसको आपको एकदम ध्यान से इसको बैठाना है। ये जो हमारा डाट होता है ब्लाउज़ का, ये मेन होता है। आप डाट अगर अच्छे से निकाल लें तो आपका कोई भी पैटर्न या कोई भी ब्लाउज़ बहुत अच्छे से बैठेगा। तो हम इसका पहले, तो ये हमने बारह इंची शोल्डर लगाया था, दो इंची कम चौदह से, तो इससे हम आधा इंची और पीछे ले लेंगे क्योंकि ये हमारा जो नेक है वो काफ़ी डीप है तो हमारा बहुत फैलेगा। तो यहाँ से आपको आधा इंची और पीछे ले लेना। उसके बाद आप वो आधा इंची पे ऐसा लगा लगा के गोलाई कर लें आर्मोल को। ये ब्लाउज़ आपको बहुत अच्छे तरह से बैठेगा और कहीं भी आपको फोल्ड नहीं आएगा। उसके बाद हम आर्मोल का गोलाई देख लेंगे हमारा कितना है। तो हमारा पैंतीस इंची है तो हमको सत्रह इंची रखना है। तो ये हम अपना सवा आठ पे लगा देंगे। अब बैक हम एक इंची बढ़ा के काटेंगे, हमारा बैक एक इंची बड़ा कटेगा। अब हमारा जो है ये मेन पार्ट है। तो अब हम इसमें जो हमने बताया था आपको कि Sabyasachi स्टाइल है, तो ये हमको आप वो स्टाइल लगाना है, नीचे का योक काटेंगे हम। तो पहले हम कब पहला चार इंच पे लगाएंगे, आप साढ़े तीन इंच भी दे सकते हैं, तीन इंच भी दे सकते हैं, लेकिन हमको इसमें थोड़ा बड़ा देना है। उसके बाद हम नीचे की तरफ ढाई इंची का निशान, हमने पिछले वीडियो में आपको बताया था तीन इंची, लेकिन क्योंकि हमारा ये ऊपर रहेगा तो ढाई इंची आप लगाते हुए हम जाएंगे, क्योंकि ऊपर हमारा कप्स जो है वो आधा लगेगा। तो हम यहाँ से ढाई इंची ही लगाते जाएंगे और ये हमारा पोर्शन जो है सीधा आर्मोल में मिल जाएगा। आप देखते रहिए इसमें हम कैसे करते हैं इसको। तो इसमें हम एक जो आर्मोल का शेप पट्टी होता है उससे हम इसमें गोलाई दे देंगे। तो इसमें हम ऐसे गोलाई, ये हमारा कप्स यहीं से ज्वाइंट होगा और नीचे से हमारा ये पट्टी ज्वाइंट हो जाएगा। तो ये हमारा नीचे का योक भी हो जाता है और ये हमारा कप्स लगेगा इसके बीच में। तो ये ढाई इंची इसलिए रखा है क्योंकि हमारा कप्स जो है ऊपर की तरफ एक डेढ़ इंची तक या एक इंची पौना इंची तक हमारा कप्स ऊपर से छोटा रहेगा। आप मार्केट में जाएंगे और ऐसा कप्स मांगेंगे तो सेम टू सेम आपको कप्स अवेलेबल है, आप मिल जाएगा आपको। गोल कफ यानी गोल पैड इसमें जो राउंड वाला होता है नहीं लगता है। इसमें आपको इसी शेप का आप बोलेंगे तो आपको मिल जाएगा मार्केट में आराम से। आप जाके अगर इसको बताएंगे ऐसा तो आपको दे देगा ऐसा।
तो हमारे में ये गोल नहीं लगता है इसमें, मतलब जो हमारा कप्स रेगुलर है वो वाला नहीं लगता है, बल्कि हमारा जो हमने अभी पैटर्न का जो हम निशान लगा रहे हैं मैं आपको बताऊंगा, ऐसा आपको सेम मिल जाएगा आपको कप्स। तो हम यहाँ से हमारा गला क्योंकि पीछे जो है वो डोरी लगेगा ऊपर की तरफ, तो हम इसमें ढाई इंची रखेंगे और एक इंची हमारा जो पीछे बैक कटेगा उसमें गैप रहेगा, तो एक इंची फैल जाएगा, तो हमारा ये साढ़े तीन इंची हो जाएगा। तो यहाँ पे ढाई इंची रखेंगे और साढ़े तीन इंची पीछे निशान लगा के हम गले का डीप लगाएंगे। तो गले का जो हमारा डीप है वो नौ इंची है, काफ़ी डीप है हमारा, और आधा इंची और हमारा डीप होएगा। तो यहाँ पे हमने ढाई लगाया है तो हमारा गला फैलेगा, तो हम यहाँ पे ढाई लगाएंगे तो यहाँ पे हमारा कम हो जाएगा। तो यहाँ पे हमको नीचे हमारा यहाँ पे तीन इंची लगाना है हमको। तो हमने ऊपर ढाई इंची लगाया था, ऊपर आपको तीन लगाना है, क्योंकि ये ऊपर का गला जो है हमारा फैलेगा तो ये बराबर आ जाएगा। आप और भी ज़्यादा कर सकते हैं, कम कर सकते हैं। आप आ, जो कस्टमर आपकी जैसे बोल पहनेंगे उसके हिसाब से आप उसमें दे सकते हैं। तो इसमें हम फिर ऐसे करेंगे और उसके बाद ऐसे घुमा के हम इसमें मिला देंगे। हमारा ये दोनों पॉइंट इसमें आके मिल जाएगा। फिर हम यहाँ से एक डाट निकालेंगे जो हमारा सीधा रहेगा। तो पहले हम इस गले का निशान लगा लेंगे। तो हमको ऐसे पट्टी रखना है, ऐसे इसमें सेफ होना चाहिए। आप सीधा इसको करेंगे तो आपका गला जो है वो ख़राब होने का डर रहेगा, तो आपको ऐसे सीधा रखना है, यानी आपको ऐसा राउंड रखना है। तो ऐसे आप राउंड करते हुए आएँ। उसके बाद यहाँ भी आपको ऐसा नीचे की तरफ वी हल्का, क्योंकि हमारा नीचे से अभी राउंड होगा तो ऐसा रखना है। और जहाँ हमने इस बैठाया है वहाँ पे आपको थोड़ा यहाँ पे राउंड लेके चलना, फिर हल्का छोड़ दे आधा इंची पीछे। उसके बाद ये हमारा घूम के, क्योंकि ये हमारा पॉइंट नीचे तक जाएगा, तो आप ऐसा बैठा के इसको आप इसको शेप दे दें, क्योंकि ये हमारा नीचे तक पॉइंट जाएगा। और बीच में हम एक छोटा चिन्ह कपड़ा लगा के इसको बंद करते हैं, तो ये ऐसा। तो ये देख लीजिए जो हमारा जो शेप बन गया है ये वाला। तो ये शेप का जो है ना आपको कप्स मिल जाएगा सेम। आप मार्केट में जाके ऐसा शेप कप्स आप कहेंगे तो आपको मिल जाएगा ऐसा। तो ये हमारा जो है काफ़ी डीप है, तो हमारा ऊपर की तरफ से जो है ये हमारा कट जाएगा थोड़ा कप्स, और नीचे की तरफ जो आपको कप्स मिलेगा तो वो हमारा कटा हुआ अवेलेबल आता है ये कप्स, तो वो हमको एकदम परफेक्ट बैठता है इसमें। उसके बाद ये हमारा डाट कटेगा नहीं, तो इसके बाजू से हम एक जो कप्स के ऊपर से हमारा सेंटर का निशान आएगा वो हम ये डाट के बदले ये जो हम निकालेंगे ये डाट यहाँ से एक सीधा निशान लगाएंगे जो हम, तो ये हमारा शो भी होता है और उसमें हमारा डाट भी निकल जाता है। यानी ऐसे हमारा डाट आएगा, ये इससे मिलता हुआ ऐसा पॉइंट से, ये पॉइंट से हमारा जो हमारा कप्स का पॉइंट है उस पॉइंट से हमारा मिलता हुआ यहाँ तक नीचे आएगा। तो ये पॉइंट से हमारा ऐसा कप्स के सेंटर में जो हमारा सेंटर है उसके बीच से ऐसा सीधा हमारा आर्मोल से डायरेक्ट यहाँ हम एक निशान लगा लेंगे, तो हमारा डाट भी उधर निकल गया। तो आप ऐसे रखें, ये पॉइंट पे बैठा के एकदम बिल्कुल सेंटर में रखना है आपको, आर्मोल से ऐसा आर्मोल से आपको सेंटर में रखना है। फिर ये डाट यहाँ से आपको एक निशान लगाना है, तो हम ऐसे लगा लेंगे पहले सेंटर तक। उसके बाद ये हमारा इतना आपको नीचे से आधा इंची छोड़ना है। ये जो हमारा नीचे का पॉइंट है इधर से आधा इंची छोड़ के ऐसा इतना छोड़ के उसके बाद इधर से आप निशान ऐसा लगा लीजिए। ये हमारे बिल्कुल कप्स के बीचों बीच रहेगा। तो ये आप देख लीजिए, आपको दिख रहा होगा ये हमारा पैटर्न में ही ब्लाउज़ का डिज़ाइन आपको दिख रहा होगा। जब आप इसको काट के बनाएंगे तो ये काफ़ी अच्छा दिखता है और सेम सब ये स्टाइल है ये। उसके बाद ये जो हमारा डाट है यहाँ से हम, क्योंकि ये हमारा जब फोल्ड होगा तो ये हमारा जो हमने पहले निशान लगाया है ये अंदर चले जाएगा, इसीलिए हम इतना बढ़ा देते हैं यहाँ पे सिर्फ डाट के पास हम दो दो तीन तीन दो सूत या तीन सूत अब हमारा अंदर चला जाएगा। वो हम आपको आगे बताएंगे जब हम इसको कटिंग करेंगे तो। और ये जो हम निशान लगा रहे हैं ये हमारा ब्लाउज़ साइड में क्योंकि नीचे हो जाता है तो हमारा इक्वल नहीं दिखता, तो ये आप इतना निकाल दें। हम हर ब्लाउज़ में निकालते हैं तो आप भी इसको निकाल दें इतना। ये आप कोई भी ब्लाउज़ काटें तो इसमें आपको निकालना रहता है। और एक इंची जो हमने साइड में डाट लगाया है उसके बाद हम इसकी cutting करेंगे। तो चलिए दोस्तों हम इसको काटते हैं पहले। और ये डाट हमको काटना नहीं है, तो ये डाट आप ऐसे बैठा लें। उसके बाद आप इसकी cutting कर दें।
तो ये हमने जो आपको बताया था, तो आप देखिए ये ख़त्म करेंगे तो ये हमारा देखिए ये हमारा जो पहले वाला निशान है वो अंदर हो गया और वो हमारा सीधा हो गया। तो अगर आप पहले वाले पे काट लेंगे तो ये आपके चेस्ट के पास जो है वो दिक्कत देगा, यानी टाइट हो जाएगा एक इंच। उसके बाद हम नीचे की भी कटिंग कर लेंगे। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। ये डाट जो हमारा नीचे का योग है इसको हम काट के अलग करेंगे पहले। और आप देखते रहिए वो सब डाट जो हमारा डाट है वो सब डाट हमारा खुद ब खुद अपनी जगह पे हो जाएगा और जो हमारा डाट जहाँ से निकलना है वो हमारा निकल जाएगा। तो ये डाट हमारा यहाँ लग जाएगा और ये डाट इसकी भी हम कटिंग अभी ये हमारा डाट इधर लग जाएगा। तो पहले हम इसके बीच का कटिंग कर लेंगे। तो ये हमारा दोनों डाट, ये भी डाट और नीचे वाला भी डाट, ये सब हमारा अभी निकलेगा, आप देखते रहिए। तो इसको भी हम बीच से पहले जो हमने निशान लगाया था कप्स के एकदम सेंटर से, तो इसको हम पहले काट लेंगे। तो ये हमारा कट गया। अब हम आपको बताते हैं ये डाट कैसे निकलेगा। तो ये दोनों डाट हमको निकालना है। तो आप इधर से आप एक लास्ट वाला कोई भी एक हम काटेंगे और यहाँ पे आपको हल्का छोड़ देना है। इसके बाद ये डाट हमारा इस पे लग जाएगा। ये डाट हमारा है और फिर ये डाट हमारा निकल गया। तो ये हमारा ऊपर डाट ये वाला हमारा इधर निकल गया। उसके बाद हम इसको भी काट देंगे। तो ये जो हमारा राउंड है इसको आप एक काटें, फिर ये वाला जो है हमारा ये डाट इसमें कट के इसके ऊपर आ जाएगा, यानी ये डाट हमारा ऐसे जो हमारा डाट निकालना है ये हमारा ऐसे आ जाएगा। तो ये हम डाट निकाल के इस पे ऊपर चिपका देंगे। तो आप देख लीजिए ये आपको डाट निकालना ही है। उसके बाद हम गले की कटिंग करना भूल गए, तो गले को कटिंग कर लेंगे पहले। तो ये हमारा गला भी कटिंग हो गया। अब ये वाला जो डाट है हम इसको चिपका देंगे। ये हमारा डाट कटेगा नहीं, इसको हम अंदर की तरफ चिपका देंगे। तो ये हमारा डाट देख लीजिए, ये निकल गया। अब हम ये वाला जो पोर्शन है हम इसको भी चिपका देंगे। ये हमारा डाट निकालना है तो आप काटे नहीं इसको ऊपर से ऐसा, तो ये भी डाट हमारा निकल गया। तो आप देख लीजिए ये हमारा आर्मोल से डाट जो है उसका डाट हमारा इसमें का डाट इसमें निकल गया। हमारा ज्वाइंट भी हो जाएगा, खूबसूरत भी हो जाएगा और डाट भी हमारा उसी में निकल गया। अब ये वाला डाट जो है तो इसको भी हम इतना डाट निकाल के इसके ऊपर चिपका देंगे। तो आप इसको भी ऐसा चिपका दीजिए। तो ये हमारा देख लीजिए, अब इसको भी हम चिपका देंगे। तो ये हमारा सब डाट निकल गया। अब हम आपको बैठा के बताते हैं। तो ये देखिए, ये हमारा पोर्शन नीचे लगेगा ऐसा। तो एक इंची की डाट जो हमने साइड से निकाला था ये भी निकल गया हमारा, और प्लस जो हमारा नीचे और साइड की डाट जो थी यहाँ से, तो देख लीजिए हमारा यहाँ से टोटल हमारा साढ़े चार इंची डाट निकल गया यहाँ से भी, क्योंकि मेन हमको कप्स का ही डाट निकालना रहता है। तो ये हमारा कप्स के बीच में आएगा और ऊपर हमारा क्योंकि गला बहुत ज़्यादा डीप है और हमारा कप्स जो है ऊपर की तरफ आधा और नीचे की तरफ पूरा रहेगा, इसीलिए हमने नीचे ढाई इंची का निशान लगाया था। तो अब हम बैक की भी cutting कर लेंगे। तो बैक में भी आपको ऐसा कपड़ा और सॉरी पेपर ले लेना है और ऊपर की तरफ से आपको डेढ़ इंची छोड़ के निशान लगाना है। इतना डेढ़ इंची आपको इतना पेपर छोड़ देना ऊपर की तरफ, क्योंकि हमारा जो शोल्डर बढ़ेगा वो ऊपर की तरफ हमारा एक इंची शोल्डर बढ़ाएंगे हम उसको। उसके बाद हम सात इंची पे लगाएंगे निशान जो हमने लगाया था। तो हमारा पंद्रह इंची लेंथ था, तो इसमें हम डेढ़ इंची कम लगाएंगे यानी साढ़े तेरह पे लगाएंगे। उसके बाद सात इंची इधर भी लगा लेंगे और साढ़े तेरह इधर भी लगा लेंगे। उसके बाद हम इसको खींच के सीधा कर लेंगे। बिल्कुल हम मैं आपको सिंपल बताऊं बता रहा हूँ, आप आराम से काट सकते हैं, कोई भी काट सकता है। उसके बाद हमारा जो शोल्डर था चौदह था, तो हमने बारह लगाया था, दो इंची कम, तो यहाँ भी उतना ही लगाएंगे। इसके बाद इसको भी हम सीधा कर लेंगे। अब हम चेस्ट का निशान लगाएंगे। तो उधर हमने पौने नौ प्लस आधा इंची लगाया था, तो हम पहले यहाँ पे पौने नौ इंची रखेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे देखेंगे साढ़े सत्रह हमारा पैंतीस इंची चेस्ट है। उसके बाद हम दो इंची की लूजिंग यानी आधा इंची बढ़ा देंगे, तो हमारा टोटल दो इंची हमारा कट जाएगा। उसके बाद जो हमने कमर का निशान लगाया था उनतीस, तो हमने सवा सात निकाला था इधर, तो हम सवा सात निकाल के इधर लगाएंगे तो साढ़े चौदह और प्लस हम पीछे एक इंची का इसमें डाट देंगे तो साढ़े पंद्रह लगा लेंगे इसमें। उसके बाद हमें साढ़े तीन इंची का डाट इसमें बैक में डाट पॉइंट रखेंगे। उसके बाद हमें एक इंच का इसमें डाट निकालना, आपको एक इंची से ज़्यादा डाट नहीं निकालना। ऊपर से आप चार इंची और एक इंची का आपको डाट निकालना है। तो आधा आधा इंची दोनों तरफ से इसमें मार्किंग लगा लें। उसके बाद हम आर्मोल का गोलाई लगा लेंगे। तो आपको आर्मोल का गोलाई यहीं से देना है, आपको ऐसा बिल्कुल नहीं देना है। ये आप बिल्कुल रॉन्ग है, गलत है। ये आपको डीप लेके चलना है, आपको घबराना नहीं है कि ये हमारा अंदर तक कट जाएगा, कुछ प्रॉब्लम नहीं आने वाली। ये जब पहनेगी तो ये जब गला फैलेगा तो ये अपनी जगह पे परफेक्ट जाके बैठेगा। बहुत सारे मास्टर जो होते हैं वो ऐसा निशान लगाते हैं और आप उनको देखेंगे तो उनके जो आर्मोल होता है वहाँ पे बहुत ज़्यादा सिकम आता है। तो जो हमने फ्रंट में कितना लगाया था हम पहले देख लेंगे। तो हमने फ्रंट में ढाई इंची लगाया था, तो हम, हम पहले देख लेंगे कि हमने कितना लगाया था। तो ये हमारा ढाई इंची लगा था। तो हम ये पहले ढाई इंची का, अढ़ाई इंची का हम इसमें टू पॉइंट फाइव इंची का हम पहले निशान लगा लेंगे गले का। उसके बाद ये हमारा जो गला रहेगा तो ये पहले ऊपर की तरफ यानी मटका जैसा रहेगा और एक इंची हम ऊपर की तरफ बढ़ा देंगे। तो पहले हम अपना आर्मोल मापेंगे कि कितना पहले हमारा गिरता है। तो ये हमारा साढ़े आठ तक थोड़ा सा बढ़ा कर रखना है। उसके बाद एक इंची आप ऊपर की तरफ शोल्डर बढ़ा दें और एक इंची इधर भी हमने बढ़ा दिया है। तो इतना शोल्डर आपको पीछे बढ़ा कर रखना है एक इंच, क्योंकि ये हमारा जब टूटेगा तो हमारा पीछे नहीं बल्कि सामने गिरेगा। तो यहाँ से ढाई इंची, अढ़ाई इंची हमारा हो गया। अब यहाँ से जो है हम, हम यहाँ हमारा मटका गला रहेगा तो ऊपर हमारा डोरी लगेगा तो वहाँ हमारा पॉइंट रहेगा, तो ऐसा रहेगा। तो यहाँ से हम पहले इसको शेप दे देंगे। उसके बाद नीचे मटका का यानी जो प्याज कांदा जैसा होता है ऐसा लगाएंगे। तो ये हमारा पहले इतना रहेगा डीप, उसके बाद हम इसमें ऐसा निशान लगाएंगे। तो यहाँ से आपको नापना है नीचे वाले से ग्यारह इंच हमारा नेक, आ, बैक का डीप रहेगा। उसके बाद यहाँ से आपको ढाई इंची नहीं बल्कि जितना हमारा नेक कटता है, ये हमारा साइड भूल गए तो अब इसमें लगा लें। उसके बाद जो हमारा साइड कटता है यानी नेक डीप होता है कितना होता है हमारा गला का निशान, तो साढ़े तीन इंची पे हम लगाते हैं। तो यहाँ पे आपको साढ़े तीन इंची रखना है। फिर इसको आपको इसे शेप देना है, ऐसा हमारा मटका गला जैसा रहेगा। तो इसमें आप अच्छे से इसको गोलाई दें। तो हम देखते हैं इसमें कैसे बैठेगा, तो उसके हिसाब से हम इसको बैठाएंगे।
तो हम ये हमारा स्केल पट्टी नहीं बैठ रहा है सही से, तो हम यहाँ पे ऐसे लगाएंगे, फिर यहाँ पे स्केल पट्टी रख के फिर बैठाएंगे इसको। तो ये हमारा बैठ गया। तो ये हमारा बैक का जो नेक रहेगा वो ऐसा रहेगा। और यहाँ से जो हमारा है ना, जब बंधेगा तो एक इंची हमारा डोरी में गैप हो जाएगा। तो ये हमारा शोल्डर जो हमने बैक में एक इंची कम काटा है तो वो हमारा लेवल हो जाएगा, क्योंकि ये सटा नहीं रहता है कभी भी। बांध बांधने पे एक इंची ये आपको एक डेढ़ इंची जो है वो आपको गैप रहता ही रहता है। और अगर आप आर्मोल ज़्यादा काट लेंगे तो वो हमारा गैप भी रहेगा और प्लस हमारा आर्मोल में झोल आएगा। तो हमने इसको निकाल दिया है पहले ही, ताकि हमारा फिटिंग में प्रॉब्लम ना आए। उसके बाद हम इसको कटिंग कर दें। ये हमारा फिक्स कटिंग है। इसके बाद आपको अगर कपड़ा काटना है तो आपको इसमें मार्जिन लेके हर तरफ से, जहाँ पे साइड में हमको दो इंची मार्जिन लेके चलना है, डेढ़ इंची, बाकी जगह पे आधा आधा इंच की मार्जिन आपको लेके चलना है, क्योंकि ये हमारा फिक्स कटिंग पैटर्न है। उसके बाद हम इसमें मार्जिन अलग से देते हैं, हम इसमें मार्जिन बिल्कुल नहीं दिए। आपको ये ध्यान रखना है कि इसमें मार्जिन नहीं है। <clears throat> जब ये हमारा बंद होता है, मैंने बताया आपको, तो ये एक इंची का गैप हमको छोड़ देता है, तो ये शोल्डर हमारा आगे की तरफ भागता है। तो हमने इसको शोल्डर को पहले, आर्मोल को पहले ही निकाल दिया है, ताकि वो एक इंची का गैप रहेगा, फिर भी हमारा वो नहीं निकलेगा। उसके बाद हम इसकी कटिंग कर देंगे और पीछे हमारा हुक आ जाएगा, यहाँ पे ऊपर डोरी लग जाएगा। तो ये हमारा बैक का जो है गला हो गया। अब हम आस्तीन काटेंगे, यानी स्लीव्स काटेंगे हम इसमें। तो हमारा स्लीव्स जो है पॉप है। तो ये हमारा बैक हो गया और ये हमारा फ्रंट है। अब हम आस्तीन को काटेंगे। तो आस्तीन में भी आपको ऐसा पेपर ले लेना है एक। मैं ये पेपर पे कटिंग नहीं करता हूँ, लेकिन क्योंकि आपको अगर मैं वो पेपर से काटूँगा तो आपको नहीं दिखेगा, इसके लिए मैं इस पर कटिंग करता हूँ ताकि आपको क्लियर दिखे और आपको काटने में प्रॉब्लम ना हो। तो ये हमारा क्योंकि बड़ा रहता है तो ऊपर की तरफ से हम इसमें पेपर छोड़ देंगे ताकि हमारा जो पफ रहेगा वो ऊपर की तरफ रहेगा। तो ऊपर में आपको पाँच छः सात इंची कपड़ा छोड़ देना है, छः रखें या सात छोड़ दें आप ऊपर। ऊपर इसके बाद इतना निशान लगा के उसके बाद हम आस्तीन का निशान लगाएंगे। तो यहाँ से हम आस्तीन का निशान लगाएंगे, ये निशान से नीचे। तो हमारा आस्तीन का जो लंबाई है वो बारह इंची है, तो हम बारह इंची लगा लेंगे।
हमारा बारह इंची है तो हम बारह इंची पे लगा लेंगे निशान हमारा लेंथ का। और इधर भी आपको बारह इंची लगा लेना है। उसके बाद ये साढ़े चार इंची आर्मोल गिराना है आपको। उसके बाद आप इसको सीधा कर लें। और ये हमारा जो चौदह इंची है प्लस हम आधा इंची इसमें लूज़ रखेंगे। और बारह इंची को यहाँ बारह इंची लगाना है। तो आपको ये स्केल पट्टी बिल्कुल नहीं रखना, नहीं तो आपको फिटिंग नहीं आएगा। ये राउंड वाला स्केल रखना है आपको, ताकि ये हमारा मसल में अच्छे से बैठ जाए। उसके बाद हम आर्मोल का भी निशान इसमें पहले लगाएंगे, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ। पहले आप पूरा निशान लगा लिया आस्तीन का, ये आपको ऐसा शेप दे देना है। ये हमारा बैक है और फ्रंट का हमारा इसमें हाला नहीं रहेगा, तो इसलिए हम हाला का निशान नहीं लगाएंगे। ये हमारा पॉप स्लीव है, यानी ऊपर की तरफ जो जो होता है वो गुब्बारे जैसा लटकेगा। तो इसमें हम जो कपड़ा देंगे वो ऊपर की तरफ से बढ़ाएंगे। तो वो जो आप हमको जो लूजिंग देना है, ये हमारा आस्तीन कट गया, ये मतलब इस निशान लग गया है। अब जो हम इसमें पहले देखें कितना है, उससे आपको एक या डेढ़ इंची पीछे लेना है। उसके बाद हम ऊपर में इसको बढ़ाएंगे। तो ये आप इसमें से जो है हमारा ऐसे ऊपर की तरफ से जो हमारा जो अलग से कपड़ा जो फोल्ड रहता है गुब्बारे की तरह, तो यहाँ से आप निशान लगा लें चार इंच या पाँच इंच भी लगा सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। छः इंच भी लगा सकते हैं, कम देना है तो तीन इंच भी बढ़ा सकते हैं, वो आपके ऊपर है। तो यहाँ से जो है आपको यहाँ आर्मोल के पास से आपको पीछे एक डेढ़ इंची या एक इंची आपको डेढ़ या एक आप कुछ भी ले सकते हैं। तो हमने एक इंची लिया है। उसके बाद यहाँ से नाप लीजिए तो हमारा कितना आ रहा है साढ़े छः के लगभग में, तो उतना हम यहाँ भी निशान लगा लेंगे। उसके बाद हम इसको सीधा कर लेंगे ऐसा। उसके बाद जो हमारा आर्मोल रहेगा उसको हम इसमें ऐसा गोलाई मिला देंगे हम। तो ये हमारा हो गया। उसके बाद यहाँ से आपको इसको आपको शेप देना है। ये हमारा जो एक्स्ट्रा कपड़ा आप देख रहे हैं, ये हमारा पूरा पफ स्लीव यानी गुब्बारा जैसा ये हमारा हो जाएगा। ये हमारा हो गया। ये हमारा जो कपड़ा है वो गुब्बारा जैसा, इसमें हम प्लीट मारेंगे तो ये सब हमारा गुब्बारा जैसा हो जाएगा और नीचे हमारा फिटिंग रहेगा, तो ये सब लटक जाएगा नीचे। तो ये हमारा कितना है, ये सब आठ साढ़े आठ के लगभग में है, लेकिन ये ऊपर वाले हम नाप लेंगे कितना आर्मोल आया हमारा।
तो ये देख लीजिए चौदह साढ़े चौदह के लगभग में है हमारा ऊपर। तो यहाँ पे आठ इंची हमारा लगभग में इसमें एक्स्ट्रा हो गया दोनों पकड़ के। तो आठ इंची हम इसमें गैदर करेंगे और बाकी जो हमारा बीच का पोर्शन है वो हमारा वो रहेगा। तो ये हमारा निशान लग गया। अब हम इसकी कटिंग कर देंगे। ये पफ स्लीव्स है। अगर आपको और भी चाहिए तो मैं और भी ज़्यादा पफ वाला इसमें होता है, लेकिन इसमें मेरा थोड़ा नॉर्मली है, इसके लिए हमने थोड़ा ही काटा है। तो ये सब हमारा कट के रेडी है। ये हमारा ऐसा प्लेट लग जाएगा इधर, और ये यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा पूरा ऐसा फुगा रहेगा। ये हमारा पूरा ऐसा प्लेट लग जाएगा, यहाँ हमारा फुगा रहेगा और नीचे हमारा यहाँ फिटिंग रहेगा और ये हमारा ऐसा फोल्ड हो जाएगा। तो ये सब पैटर्न हमारा काट के कट के रेडी है। तो मैं आपको एक बार बैठा के बता देता हूँ। ये हमारा ऐसा रहेगा, तो इधर ऐसा ज्वाइंट होगा। ऐसा आपको कप्स मिल जाएगा, आप मार्केट में जाके ले सकते हैं आराम से। आप बता के ऐसा तो आपको कप सेम टू सेम ऐसा मिल जाएगा। तो शुक्रिया दोस्तों हमारा वीडियो देखने के लिए, और हमारा हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए हमारा वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो, ताकि आने वाली नई नोटिफिकेशन आपके पास जल्द मिल जाए। और और भी बहुत तरह का मैं ब्लाउज़ काटना आपको बताऊंगा, सिखाऊंगा। तो हमारे प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा हो सके तो शेयर कीजिए ताकि दूसरे तक भी पहुंचे। और हर तरह के ब्लाउज़ मैं काटना सिखाऊंगा आपको, हर तरह का वेस्टर्न ड्रेस भी सिखाऊंगा काटना। एवरीथिंग जितनी भी चीज़ें हैं मैं आपको सब कुछ सिखाऊंगा। अगर आपको नहीं कुछ काटने आता है आप मुझे कमेंट बॉक्स में बोल सकते हैं, मैं हर तरह का वीडियो आपको काटना सिखाऊंगा। तो शुक्रिया दोस्तों हमारा वीडियो देखने के लिए, लाइक एंड शेयर करें। शुक्रिया दोस्तों।